अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to my kitchen Shadab evergreen. आज हमारे किचन में हम एक healthy vegetable की recipe शेयर कर रहे हैं, जिसको broccoli कहते हैं। broccoli जो है वो इटालियन वर्ड है और ये कॉलीफ्लावर फैमिली से बिलोंग करता है और इसमें source of vitamin C and vitamin K होता है और ग्रीन vegetable बहुत healthy होती है वैसे भी, तो इसको अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए। तो चलिए अब हम इसके लिए क्या-क्या चीज़ें हमें ज़रूरत पड़ेगी आपको बताते हैं। तो चलिए इसका कुकिंग का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। हमने broccoli को वॉश करके इसको ऐसे कट करके रख लिया है। प्लस हमने टू टमाटोज़ लिए हैं, इसको रफली कट कर लिया है। दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, इसको हमने हाफ मून शेप के स्टाइल में कट करके पानी में डिप करके रख लिया है। प्लस हमने दो प्याज को कट करिए और चार से पाँच रेड चिलीज़ को वॉश करके कट कर लिया है। थोड़ा सा सॉल्ट, हल्दी ली है, ज़ीरा लिया है, ग्रीन चिली ली है, तीन गार्लिक ली है और वन ईच अदरक को हमने कद्दूकश करके रख लिया है। तो चलिए अब हम इसको कुकिंग का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। हमने टू टेबलस्पून ऑयल को गरम कर लिया है। अब हम इसमें ज़ीरा डालेंगे और बिस्मिल्लाह इसमें प्याज डाल के हम इसको लाइट पिंक कलर आते तक फ्राई करेंगे। इसमें रेड चिली भी हम शामिल कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते हुए हमें इसको फ्राई करना है। थोड़ा सा इसमें कलर आना चाहिए। तो ये जो प्रोसेस है ये मेरे स्टाइल का है। मैं विदाउट वाटर प्रिपरेशन vegetable बनाती हूँ, जो कि बहुत यमी टेस्टी बनता है। आप भी ट्राई करिए और मुझे कमेंट्स करके बताइए आपको मेरे स्टाइल की सब्ज़ी कैसी लगी। तो इसमें हम पानी बिल्कुल नहीं ऐड करेंगे और vegetable के ही और टमाटोज़ के ही पानी में हम इसको गलाएंगे और स्टीम में गलाएंगे। तो उसको हल्का सा बस ये लाइट पिंक कलर आते तक हमें फ्राई करना है। ये दो मिनट में हो जाता है। देखिए ऐसा होना चाहिए। अब हम इसमें अदरक लहसुन ऐड करेंगे। अदरक लहसुन से vegetable का टेस्ट जो है वो बहुत अच्छा डेवलप होता है। इसमें एक अच्छा एरोमा आता है और ये खाने में भी healthy होता है। इसको एक मिनट हम फ्राई करेंगे।
ताकि वो अच्छे से ऑयल में फ्राई हो जाए। अच्छे से चमचे को हम स्टिर करते हुए फ्राई करेंगे, ये कच्चा नहीं रहे। अब इसमें हम सीजनिंग करेंगे, हल्दी और सॉल्ट डालेंगे और इनको भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। बस हल्दी को ज़्यादा देर नहीं करना है। अब हम फटाफट इसमें आलू पानी में से निकालते हुए इसमें डालेंगे, सारे आलूओं को डालेंगे और इनको भी हम पाँच मिनट तक फ्राई करेंगे। इसमें भी थोड़ा सा गोल्डन कलर आना चाहिए या गोल्डन डार्क हो जाएगा, लाइट पिंक कलर तक हम इसको फ्राई करेंगे। तो ये पानी पानी में आलू थे तो थोड़ा पानी जो है वो ड्राई होगा, फिर ये ऑयल में फ्राई होगा। तो इसको हम अच्छे से मिक्स करके और इसको फ्राई होने देते हैं। देखिए फोर्टी परसेंट आलू फ्राई हो गए हैं। अब हम इसमें ग्रीन चिल्ली ऐड करेंगे और उसके बाद हम इसमें broccoli को ऐड कर देंगे। broccoli जो है बहुत सॉफ्ट होती है, ये बहुत जल्दी गल जाती है और बहुत जल्दी कुक होती है, ये फटाफट सब्ज़ी बन जाती है, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता। हमने सारी broccoli डाल दी है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे, सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। माशाल्लाह कितना अच्छा कलरफुल डिश दिख रही है अभी से ही। तो हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि broccoli में भी नमक और मिर्ची जो है अच्छे से मिक्स हो जाए। अब हम इसको कवर करके फाइव मिनट लो मीडियम हीट पे कुक होने देते हैं। आप ये broccoli को डिफरेंट तरीके से भी बना सकते हैं, इसको स्टीम भी कर सकते हैं, बॉईल भी कर सकते हैं, आपके ऊपर है। अब पाँच मिनट बाद हम इसमें टमाटोज़ ऐड करेंगे और इनको भी मिक्स करेंगे अच्छे से। अब ये हमारे टमाटर गलेंगे और ये टमाटर का पानी जो है वो रिलीज़ होगा, तो हमारा जो थोड़ी सी सब्ज़ी में कसर बची है वो टमाटो के पानी से गल जाएगी। इसमें एक्स्ट्रा वाटर मैं कुछ भी नहीं मिला रही हूँ।
तो ये मेरे स्टाइल की सब्ज़ी है, जो कि बहुत यमी लगती है, राइस के साथ भी, टमाटो के साथ भी। तो हम इसको कवर करके और लो मीडियम हीट पे फाइव मिनट्स कुक होने देते हैं। देखिए, आफ्टर फाइव मिनट्स टमाटर गल गए हैं, इसका जो पानी था वो भी एवोपरेट हो गया है और ऑयल की शाइनिंग हमें नज़र आ रही है। ये बन के रेडी है। बस ये रेडी है, हम इसको डिश आउट करके आपको बताते हैं। माशाल्लाह broccoli ki sabzi बन के रेडी है, जो कि खाने में बहुत healthy है और यम्मी है और टेस्ट में भी तो बहुत धमाका है। तो आप इसको चावल राइस के साथ लंच डिनर में आप इसको ऐड कर सकते हैं। आपके दस्तरखान की रौनक बढ़ाएगी और ये खाने में तो healthy है ही है, लेकिन घर का हर हर फर्जंद इसको बहुत ही पसंद करेगा। तो आप भी मेरे स्टाइल से बनाइए और अगर आप new हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस करिए ताकि मेरे नोटिफिकेशन जल्द से जल्द आप तक पहुँचे। Thanks for watching, take care, bye bye. इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी। Take care.